C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ।
ये है पाठ चार, प्रायोगिक ज्यामिति। पृष्ठ संख्या तिरसठ से लेकर पृष्ठ संख्या बहत्तर तक। आइए सुनते हैं पाठ चार, प्रायोगिक ज्यामिति। चार दशमलव एक भूमिका। आप कक्षा सात में त्रिभुजों की रचना करना सीख चुके हैं। हमें एक अद्वितीय त्रिभुज की रचना के लिए तीन मापों, भुजाओं और कोणों की आवश्यकता होती है। चूँकि एक त्रिभुज की रचना करने के लिए तीन मापों का होना पर्याप्त है, एक स्वाभाविक प्रश्न उठता है कि क्या एक अद्वितीय चार भुजाओं वाली बंद आकृति की, जिसे चतुर्भुज कहते हैं, रचना के लिए चार मापें पर्याप्त होंगी? इन्हें कीजिए। समान लंबाई मान लीजिए 10 सेंटीमीटर वाली तीलियों या स्टिक्स का एक युग्म लीजिए। अब एक दूसरा समान लंबाई माना 8 सेंटीमीटर वाली तीलियों का युग्म लीजिए। इन्हें आपस में इस प्रकार जोड़िए, यानी हिंज, जिससे 10 सेंटीमीटर लंबाई तथा 8 सेंटीमीटर चौड़ाई वाला एक आयत प्राप्त हो जाए। इस आयत का निर्माण चार मापों के उपयोग से किया गया है। आकृति चार दशमलव एक। आकृति चार दशमलव एक। यहाँ पर ऐसा एक आयत बना है जिसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है। अब आयत की चौड़ाई के अनुदिश दबाव डालिए। क्या नई प्राप्त आकृति अभी भी एक आयत है? आकृति चार दशमलव दो। ध्यान दीजिए कि अब आयत एक समांतर चतुर्भुज बन गया है। क्या आपने तीलियों की लंबाइयों को बदला है? नहीं, भुजाओं की माप वही रहती है। आकृति चार दशमलव दो। यह एक समांतर चतुर्भुज ABCD है। नई प्राप्त आकृति को दूसरी दिशा में दबाव डालिए। आपको क्या प्राप्त होता है? आप पुनः एक समांतर चतुर्भुज प्राप्त करते हैं जो बिल्कुल अलग है। आकृति चार दशमलव तीन। अभी भी चारों माप वही रहती हैं। आकृति चार दशमलव तीन। यह भी एक चतुर्भुज ABCD है जो बिल्कुल अलग है।
यह दर्शाता है कि एक चतुर्भुज की चार मापों से एक अद्वितीय चतुर्भुज प्राप्त नहीं हो सकता है। क्या पाँच मापों से एक अद्वितीय चतुर्भुज प्राप्त हो सकता है? पृष्ठ संख्या चौसठ। आइए इस क्रियाकलाप पर पुनः विचार करें। आप प्रत्येक 10 सेंटीमीटर लंबाई की दो तीलियों एवं प्रत्येक 8 सेंटीमीटर लंबाई की दो तीलियों की सहायता से एक आयत की रचना कर चुके हैं। अब BD के बराबर लंबाई वाली एक दूसरी तीली को BD के अनुदिश बांधिए, आकृति चार दशमलव चार। यहाँ पर चार दशमलव एक जैसा ही एक आयत है, जिसमें B और D को जोड़ दिया गया है। यदि अब चौड़ाई की ओर दबाव डालते हैं तो क्या आकृति में परिवर्तन होता है? नहीं, आकृति को खोले बिना परिवर्तन संभव नहीं हो सकता है। पांचवी तीली के प्रवेश ने आयत को अद्वितीय रूप से स्थिर कर दिया है, अर्थात कोई दूसरा चतुर्भुज दी गई भुजाओं की लंबाई के बराबर अब संभव नहीं है। अतः हमने देखा कि पाँच मापों से हमें एक अद्वितीय चतुर्भुज प्राप्त होता है। परंतु क्या एक अद्वितीय चतुर्भुज की रचना करने के लिए कोई भी पाँच माप, भुजाओं और कोणों की पर्याप्त हैं? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। अरशद के पास एक चतुर्भुज ABCD की पाँच माप हैं। ये माप AB बराबर है पाँच सेंटीमीटर, कोण A बराबर है पचास डिग्री, AC बराबर है चार सेंटीमीटर, BD बराबर है पाँच सेंटीमीटर और AD बराबर है छह सेंटीमीटर हैं। क्या वो इन मापों से एक अद्वितीय चतुर्भुज बना सकता है? अपने उत्तर के कारण दीजिए। चार दशमलव दो, एक चतुर्भुज की रचना। अब हम सीखेंगे कि दी गई निम्नलिखित मापों से एक अद्वितीय चतुर्भुज की रचना कैसे की जा सकती है। एक, जब चार भुजाएँ और एक विकर्ण दिया हुआ है। दो, जब दो विकर्ण और तीन भुजाएँ दी हुई हैं।
तीन, जब दो आसन्न भुजाएँ और तीन कोण दिए हुए हैं। चार, जब तीन भुजाएँ और उनके बीच के दो कोण दिए हुए हैं। पाँच, जब अन्य विशिष्ट गुण ज्ञात हैं। आइए एक एक करके इन रचनाओं को लें। चार दशमलव दो दशमलव एक एक चतुर्भुज की रचना जब चारों भुजाएँ और एक विकर्ण की लंबाई दी हो। हम इस रचना को एक उदाहरण की सहायता से समझाएँगे। उदाहरण एक एक चतुर्भुज PQRS की रचना कीजिए, जिसमें PQ बराबर है चार सेंटीमीटर, QR बराबर है छह सेंटीमीटर, RS बराबर है पाँच सेंटीमीटर, PS बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर है सात सेंटीमीटर हो। हल, एक कच्ची या रफ आकृति चतुर्भुज को समझने में हमारी सहायता करेगी। हम पहले कच्ची आकृति खींचते हैं और मापों को चिन्हित करते हैं। आप इसके लिए आकृति चार दशमलव पाँच देख सकते हैं। आकृति चार दशमलव पाँच, यहाँ पर एक चतुर्भुज PQRS बना हुआ है। इस आकृति में PQ बराबर है चार सेंटीमीटर, QR बराबर है छह सेंटीमीटर, PR बराबर है सात सेंटीमीटर, PS बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, SR बराबर है पाँच सेंटीमीटर। पृष्ठ संख्या पैंसठ। चरण एक, कच्ची आकृति से बड़ी आसानी से देखा जा सकता है कि SSS रचना कसौटी से त्रिकोण PQR की रचना की जा सकती है। त्रिकोण PQR की रचना कीजिए। आकृति चार दशमलव छह। आकृति चार दशमलव छह, यहाँ पर एक त्रिकोण बना है जिसमें PR बराबर है सात सेंटीमीटर, PQ बराबर है चार सेंटीमीटर, QR बराबर है छह सेंटीमीटर। दो चापों का प्रतिच्छेद बिंदु Q के ऊपर है। चरण दो, अब हमें चौथे बिंदु S का पता लगाना है। यह बिंदु S PR के संदर्भ में बिंदु Q के विपरीत दिशा में होगा। उसके लिए हमारे पास दो माप हैं। बिंदु P से बिंदु S साढ़े पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। अतः P को केंद्र मानकर साढ़े पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या की एक चाप खींचिए। बिंदु S इस चाप पर ही कहीं स्थित होगा।
इसके लिए आप आकृति चार दशमलव सात देख सकते हैं। आकृति चार दशमलव सात, यहाँ पर आकृति चार दशमलव छह जैसा ही एक त्रिकोण बना है, उसके नीचे एक रेखा खिंची हुई है। चरण तीन, आर से बिंदु S पाँच सेंटीमीटर दूरी पर है, अतः आर को केंद्र मानकर और पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींचिए। बिंदु S इस चाप पर कहीं स्थित होगा। आकृति चार दशमलव आठ, यहाँ पर आकृति चार दशमलव छह जैसा ही एक त्रिकोण बना है, उसके नीचे लगभग X की आकृति में दो रेखाएँ खिंची हैं। चरण चार, बिंदु S को खींचे गए दोनों चापों पर स्थित होना चाहिए, अतः यह इन दोनों चापों का प्रतिच्छेद बिंदु है। इस बिंदु को S से अंकित कीजिए और PQRS को पूरा कीजिए, अर्थात PS तथा RS को जोड़िए। PQRS अभीष्ट चतुर्भुज है। आप इसे आकृति चार दशमलव नौ में देख सकते हैं। आकृति चार दशमलव नौ, यहाँ पर एक चतुर्भुज PQRS बना है जिसमें PQ बराबर है चार सेंटीमीटर, QR बराबर है छह सेंटीमीटर, PS बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, SR बराबर है पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर है सात सेंटीमीटर। दो चापों का प्रतिच्छेद बिंदु Q और S के ऊपर है। पृष्ठ संख्या छियासठ। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, हमने देखा कि एक चतुर्भुज की पाँच मापों से एक अद्वितीय चतुर्भुज की रचना की जा सकती है। क्या आप सोचते हैं कि चतुर्भुज की किन्हीं पाँच मापों से ऐसी रचना की जा सकती है? दो, क्या आप एक समांतर चतुर्भुज BATS की रचना कर सकते हैं जिसमें BA बराबर है पाँच सेंटीमीटर, AT बराबर है छह सेंटीमीटर और AS बराबर है साढ़े छह सेंटीमीटर हो? क्यों? तीन, क्या आप एक समचतुर्भुज या रोम्बस ZEAL की रचना कर सकते हैं जिसमें ZE बराबर है साढ़े तीन सेंटीमीटर, विकर्ण EL बराबर है पाँच सेंटीमीटर? क्यों?
चार, एक विद्यार्थी एक चतुर्भुज प्ले की रचना का प्रयास करता है, जिसमें PL बराबर है तीन सेंटीमीटर, LA बराबर है चार सेंटीमीटर, AY बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर, PY बराबर है दो सेंटीमीटर और LY बराबर है छह सेंटीमीटर, परंतु वह इसकी रचना नहीं कर सका। कारण बताइए। संकेत, एक कच्ची आकृति की सहायता से चर्चा कीजिए। प्रश्नावली चार दशमलव एक। एक, निम्नलिखित चतुर्भुजों की रचना कीजिए। एक, चतुर्भुज ABCD जिसमें AB बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर, BC बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, CD बराबर है चार सेंटीमीटर, AD बराबर है छह सेंटीमीटर, AC बराबर है सात सेंटीमीटर है। दो, चतुर्भुज जंप जिसमें JU बराबर है साढ़े तीन सेंटीमीटर, UM बराबर है चार सेंटीमीटर, MP बराबर है पाँच सेंटीमीटर, PJ बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर, PU बराबर है साढ़े छह सेंटीमीटर है। तीन, समांतर चतुर्भुज मोर जिसमें OR बराबर है छह सेंटीमीटर, EO बराबर है साढ़े सात सेंटीमीटर, MO बराबर है साढ़े सात सेंटीमीटर है। चार, समचतुर्भुज बेस्ट जिसमें BE बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर और ET बराबर है छह सेंटीमीटर है। चार दशमलव दो दशमलव दो। एक चतुर्भुज की रचना करना जब दो विकर्ण और तीन भुजाओं की लंबाइयां दी हों। जब चतुर्भुज की चार भुजाएँ और एक विकर्ण दिया हुआ था तो हमने पहले दी हुई मापों से एक त्रिभुज की रचना की और तदुपरांत चतुर्थ बिंदु का पता लगाने का प्रयास किया था। इसी विधि का उपयोग हम यहाँ पर करेंगे। उदाहरण दो, एक चतुर्भुज ABCD की रचना कीजिए जिसमें BC बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर, AD बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, CD बराबर है पाँच सेंटीमीटर, विकर्ण AC बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर और विकर्ण BD बराबर है सात सेंटीमीटर है।
हल, यहाँ पर चतुर्भुज ABCD की कच्ची आकृति दी गई है। आप आकृति चार दशमलव एक शून्य को देख सकते हैं। इस कच्ची आकृति का अध्ययन करके हम आसानी से देख सकते हैं कि सबसे पहले त्रिकोण ACD की रचना करना संभव है। क्यों? आकृति चार दशमलव एक शून्य। इस आकृति ABCD में AD बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, DC पाँच सेंटीमीटर, CB साढ़े चार सेंटीमीटर, BD सात सेंटीमीटर और AC साढ़े पाँच सेंटीमीटर। पृष्ठ संख्या सड़सठ। चरण एक, एस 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 कसौटी का उपयोग करके त्रिकोण ACD की रचना कीजिए। आप इसके लिए आकृति चार दशमलव एक एक को देख सकते हैं। अब हमें बिंदु B का पता लगाने की आवश्यकता है, जो बिंदु C से साढ़े चार सेंटीमीटर तथा बिंदु D से सात सेंटीमीटर दूरी पर स्थित है। आकृति चार दशमलव एक एक, यहाँ पर त्रिकोण ACD बना है, जिसमें AC बराबर है साढ़े पाँच सेंटीमीटर, AD साढ़े पाँच सेंटीमीटर, CD पाँच सेंटीमीटर। यहाँ पर दो चापें भी बनी हैं, जिनका प्रतिच्छेद बिंदु D है। चरण दो, D को केंद्र मानकर सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक चाप खींचिए। बिंदु B इस चाप पर कहीं स्थित होगा। आकृति चार दशमलव एक दो, यहाँ पर त्रिकोण ACD बना है जैसा आकृति चार दशमलव एक एक में था। इसके नीचे एक चाप खींची है। चरण तीन, C को केंद्र मानकर और साढ़े चार सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींचिए। बिंदु B इस चाप पर कहीं स्थित होगा। आकृति चार दशमलव एक तीन, यहाँ पर चार दशमलव एक एक जैसा एक त्रिकोण बना है, जिसके नीचे दो चापें आपस में मिल रही हैं। चरण चार, क्योंकि बिंदु B इन दोनों चापों पर स्थित है, अतः बिंदु B इन दोनों चापों का प्रतिच्छेद बिंदु है। बिंदु B को अंकित कीजिए और ABCD को पूरा कीजिए। ABCD एक अभीष्ट चतुर्भुज है।
आकृति चार दशमलव एक चार। आकृति चार दशमलव एक चार। यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसमें AD साढ़े पाँच सेंटीमीटर है, DB सात सेंटीमीटर, AC साढ़े पाँच सेंटीमीटर, BC चार सेंटीमीटर, CD पाँच सेंटीमीटर। D और B के ऊपर दो चापें मिल रही हैं जिनका प्रतिच्छेद बिंदु D और B है। पृष्ठ संख्या अड़सठ। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, उपर्युक्त उदाहरण में क्या हम पहले त्रिकोण ABD खींचकर उसके बाद चतुर्थ बिंदु C को ज्ञात करके चतुर्भुज की रचना कर सकते हैं? दो, क्या आप एक चतुर्भुज PQRS की रचना कर सकते हैं जिसमें PQ बराबर तीन सेंटीमीटर, RS बराबर तीन सेंटीमीटर, PS बराबर साढ़े सात सेंटीमीटर, PR बराबर आठ सेंटीमीटर और SQ बराबर चार सेंटीमीटर है? अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। प्रश्नावली चार दशमलव दो। एक, निम्नलिखित चतुर्भुजों की रचना कीजिए। एक, चतुर्भुज लिफ्ट जिसमें LI बराबर है चार सेंटीमीटर, IF बराबर है तीन सेंटीमीटर, TL बराबर है ढाई सेंटीमीटर, LF बराबर है साढ़े चार सेंटीमीटर और IT बराबर चार सेंटीमीटर है। दो, चतुर्भुज गोल्ड जिसमें OL बराबर है साढ़े सात सेंटीमीटर, GL बराबर है छह सेंटीमीटर, GD बराबर है छह सेंटीमीटर, LD बराबर है पाँच सेंटीमीटर और OD बराबर दस सेंटीमीटर है। तीन, समचतुर्भुज बेंड जिसमें BN बराबर है पाँच दशमलव छह सेंटीमीटर और DE बराबर साढ़े छह सेंटीमीटर है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.